नमस्कार दोस्तों स्वागत आप सभी का दोस्तों CT परी में 5 अंक दिये गए थे सभी को किसको जिसके घर में कोई सरकारी नोकरी नहीं थी और जिसकी एन्वल इंकम 1,80,000 से कम थी तो इसके बारे में अभी हाई कोर्ट का एक और नहा फैसला आया है जिसके कारणा भी 5,200 के एक बड़ा परभाव पढ़ने वड़ा है और ये रिवाइज जरल्ट है ये कब तक आ जाएगा यदि आप complete details आना चाहते हैं तो वीडियो को लाश्ट काक और धान से जरूर देखें वीडियो में के बटने इस पहले आप सभी से रिक्वेस्ट करूँगा जितने भी साथी इस चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बैल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि आने वाड़े वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय पे मिल सके और इस आपकड़ से जराविदकों ने नहीं किया तरिक आंकों के दावेदेरी का कोई परमान तो उनको भी प्रोविजनल मान के आंक दिये जाएंगे ये नियूज पहले भी आत्सकी थी लेकिन आज जो चेर्में साब है उन्होंने दुबारा से क्लिरिफाई किया लेकिन यहां प उनको भी हरियाना सरकार की तरफ से पांच संक अतिरिक दिये जाएंगे आयोग के चेर्में ने कहा कि अब भारी राज्यों से आकर हरियाना में रहरे यूजाओं को भी अतिरिक पांच संकों का लाब दिये जाएगा और ऐसे यूजाओं की संक्या 5000 है यानि कि कोई दूसरी स्टेट का है और हरियाना में रह रह रहा है तो उनको भी हम अधिरिक पांच तंक है जिसके घर में सरकारी नोगरी नहीं नहीं है तो वो देंगे हम और ऐसा चेरमें साब ने बताया है कि ऐसे पांच जार और युवा हैं जिनको हम ये नमबर देने वाले हैं तो पांच जार कंडिडेटेटे से इनके नमबर और बढ़ने वाले हैं पहले ये बताया जारा था कि सीटी मेंस में ही धाई नमबर बढ़ाए जाएंगे पांच नमबर ये नहीं बढ़ेंगे लेकिन अभी इसके लिए भी हाई कोट का फैसला आ गया है ऐसा बताया जारा है आपकी इसके बारे में कहरा है आप कमेंट करके जरूर बताएं अपने वीडियो यहां तक देखिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद